हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं दिलीप कुमार, आप देख रहे हैं Tech Dileep. दोस्तों आज की छोटी सी वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि आप pixellab में किस तरीके से अपने फोटो पे या अपने थंबनेल पे white outline अनेबल कर सकते हो। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो सबसे पहले आप लोगों को ऊपर 3 डॉट्स दिखाई दे रहे होंगे, सिंपली आप लोगों को 3 डॉट्स पर क्लिक कर लेना है। यहाँ होगा use image from gallery, use image from gallery पर क्लिक कर लेना है। यहाँ से आप लोगों को अपना कोई एक बैकग्राउंड उठा लेना है। तो सिंपली मैं यहाँ से कोई एक अपना बैकग्राउंड उठा लेता हूँ। अभी तक आप लोगों ने हमारी वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को टाइम टू टाइम मिल सके। तो सबसे पहले मैं यहाँ से कोई एक बैकग्राउंड उठा लेता हूँ। बैकग्राउंड उठाने के बाद ऊपर आप लोगों को सेलेक्ट का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, सेलेक्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। बैकग्राउंड उठाने के बाद आप लोगों को ऊपर प्लस का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ आप लोगों को अपना फोटो का PNG उठा लेना है। प्लस के ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। यहाँ होगा फ्रॉम गैलरी, फ्रॉम गैलरी पर क्लिक कर लेना है। यहाँ आप लोगों की गैलरी ओपन हो जाएगी। सिंपली यहाँ से आप लोगों को अपना PNG उठा लेना है। तो सिंपली यहाँ से मैं अपना PNG उठा लेता हूँ। वीडियो आप लोगों को स्किप नहीं करनी है, मैं आप लोगों को एंड तक बताऊंगा। अगर आप वीडियो को स्किप करेंगे तो आप बिल्कुल भी समझ नहीं पाएंगे। तो सिंपली मैं यहाँ से अपना पहले PNG उठा लेता हूँ, उसके बाद मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आप किस तरीके से अपने white outline को अनेबल कर सकेंगे। PNG उठाने के बाद सिंपली यहाँ आप लोगों को साइज़ थोड़ी सी छोटी कर देनी है थंबनेल के हिसाब से। तो मैं यहाँ इसकी साइज़ थोड़ी सी छोटी कर देता हूँ। साइज़ छोटी करने के बाद सिंपली आप लोगों को यहाँ बीच में सेंटर में एक ऑप्शन दिखाई देगा, यहाँ क्लिक कर लेना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ आप लोगों को साइड में आ जाना है। यहाँ होगा स्ट्रोक, स्ट्रोक पे क्लिक कर लेना है। स्ट्रोक पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को इसको अनेबल कर देना है। तो मैं इसको अनेबल कर देता हूँ। अब यहाँ आप देख सकते हो white outline लग चुकी है। यहाँ आप लोग white outline का कलर भी चेंज कर सकते हो। ऊपर आप लोगों को कलर दिखाई दे रहे होंगे और white outline को आप बोल्ड भी कर सकते हो। तो यहाँ से मैं कलर चेंज करके दिखाता हूँ अभी आप लोगों को। यहाँ आप देख सकते हो, यहाँ से आप कलर भी चेंज कर सकते हो, कोई भी कलर आउटलाइन पे लगा सकते हो। तो सिंपली मैं white outline ही लगाऊंगा क्योंकि white outline पे ही मैंने वीडियो बनाई। उसके बाद साइड में आ जाना है, यहाँ होगा शेडो, शेडो पे क्लिक करना है और इसको अनेबल कर देना है। इसको अनेबल करने के बाद यहाँ आप देख सकते हो white outline के साथ आप लोगों का शेडो भी आ गया है। ये बहुत ही ज़्यादा प्यारा लगता है। इस तरीके से बड़े यूट्यूबर भी इसका शेडो भी अनेबल करते हैं और white outline भी अनेबल करते हैं। उसके बाद सेव करते हैं। सेव करने का ऑप्शन ऊपर आप लोगों को सेव का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ होगा save as image, save as image पे क्लिक करने के बाद यहाँ डिफॉल्ट को वेरी हाई कर देना है। उसके बाद सेव टू गैलरी पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद आप लोगों की जो भी पिक होगी, थंबनेल होगा, वो आप लोगों की गैलरी में सेव हो जाएगा। आप लोगों को हमारी वीडियो पसंद आई हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। शुक्रिया।